Hello welcome back, कैसे सभी कोडर्स। आज हम बात करने वाले हैं जो Shopping Cart हम बना रहे हैं उसके वीडियो नंबर पार्ट नंबर थ्री, जिसके अंदर हम देखेंगे कैसे हम Shopping Cart को डिजाइन करेंगे। यहाँ पर हमने सिर्फ प्रोडक्ट लिस्ट शो की है और उसके अंदर कुछ एक डाटा फंक्शनलिटी ऐड की है, जैसे कि यहाँ से ऐड वगैरह हम करेंगे तो कुछ एक हमारा जो क्यूरी रन होगी और उसके थ्रू हम डाटा ऐड करवाएंगे। लेकिन उससे पहले हमारे पास Shopping Cart होना चाहिए। Shopping Cart के अंदर हम कुछ डाटा रखेंगे एक बार डेमो पर्पज़ के लिए और उसके बाद में उसको हम बनाएंगे, उस जो डायनेमिक बनाएंगे उसको कि यहाँ से जैसे ही हम Cart में ऐड करें, यहाँ से दस करके ऐड करते हैं, यहाँ से टेन आइटम्स अगर हम ऐड करते हैं तो यहाँ पर हमारे आइटम्स ऐड होने चाहिए जो कि हम यहाँ से सेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन यहाँ पर हम ऐड करेंगे पहले डमी जो हमारा Cart है वो कैसे हम बना सकते हैं, ठीक है। तो डमी Cart वो आप अपने डिजाइन के हिसाब से रख सकते हैं। मैं यहाँ पे Simple आपको समझाने की कोशिश करूंगा क्या क्या चीज़ें हम रख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम जाएंगे हमारी कोड की तरफ और पिछली वीडियो में हमने ये कोड रखा था तो मैं इसको थोड़ा सा मिनिमाइज कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक और रो क्रिएट करेंगे हम, रो जो हमारी क्लास है वो रखेंगे हम यहाँ पे। और यहाँ पे मैं एक डिव रखूँगा और यहाँ पे सबसे पहले हम लिखेंगे हेडिंग थ्री दे देता हूँ मैं इसको, इसमें लिखेंगे Cart, या इसको हाँ Cart ही लिख देते हैं, सही है, Cart ही ठीक रहेगा। और यहाँ पे मैं एक यूज़ करूँगा एंकर टैग और यहाँ पे लिखूँगा मैं जो हमारा इसका रहेगा, मैं इसको इंडेक्स डॉट पी एच पी कर देता हूँ और मेनली यहाँ पे है रिमूव ऑल आइटम्स, ठीक है। और यहाँ पे हम करते हैं इंडेक्स डॉट पी एच पी के अंदर यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाएंगे, एक्शन लिखेंगे और इसको is equal to मैं कर दूंगा एम्प्टी, ठीक है। तो ये हमारे एक्शन है। पहले वाली वीडियो में हमने एक्शन बनाया था यहाँ पर जो कि हमारा था ऐड और यहाँ पे हमने आईडी पास की थी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा पहले एक जो एक्शन है वो हो गया था ऐड वाला, दूसरा हमारा एक्शन है एम्प्टी वाला, जिससे कि नाम से भी पता लग रहा है कि ये सारा का सारा डाटा डिलीट कर देगा जो कि Cart के अंदर है, ठीक है। तो यहाँ से क्लास में दूंगा इसको B T N B T N danger और B T N B T N S M कर देते हैं इसको और राउंडेड कर देते हैं। सेव करेंगे, यहाँ से चेक करेंगे, ठीक है, आ रहा है हमारे पास। और यहाँ पर अब हम क्या करते हैं, हमारा जो नेक्स्ट काम है वो रहेगा कि इसको हम यहाँ से इक्वल शो करवाएंगे थोड़ा सा, ठीक है। तो यहाँ पर मतलब एक ही लाइन के अंदर हो जाना चाहिए। तो इसमें क्या देंगे, क्लास पास कर देंगे, डिले डी फ्लैक्स यूज करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे जस्टिफाई कंटेंट बिटवीन, सेव करेंगे। और एक चीज़ और करते हैं, यहाँ पर हम जो कंटेनर है इसके अंदर पैडिंग पी वाई फाइव दे देते हैं ताकि ये थोड़ा सा हमें सही से दिखाए, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें हमारी आ गई हैं, लेकिन यहाँ पे डी फ्लेक्स ये सही से काम नहीं कर रहा। जस्टिफाई कंटेंट बिटवीन हमारा हो गया और Cart भी हमारा हो गया, justify content between D flex.
इसको एक काम करते हैं, हम यहाँ से रिमूव करके इसको ऊपर टॉप में रख देते हैं और हमारा रिफ्रेश करते हैं। तो यहाँ पर हमारा डाटा जो Cart है वो यहाँ पर एम्प्टी और ये दोनों बटन हमें यहाँ पर ना जो टाइटल है और हमें बटन दोनों शो हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से अब हम क्या करेंगे, जो डिव जो हमारी रो है इसके अंदर कुछ डाटा हम ऐड करेंगे जो कि हमारा रहेगा टेबल। टेबल मैं यहाँ पे बनाऊंगा और इसके अंदर हम क्लास पास कर देंगे जो कि बूटस्ट्रैप की ही क्लासेज है सारी। मैं यहाँ पे कोई कस्टम अपने सीएसएस में कोई भी ऐड नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पे टेबल होवर ऐड कर देते हैं, ठीक है, और यहाँ पे सेव करते हैं इसको। यहाँ पर हमारी सारी सारी आइटम्स आएंगी। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे टी बॉडी जो कि हमारा आ, इसका टैग है, टेबल के अंदर टैग यूज़ कर सकते हैं। ये वाला हम टी आर हम लिखेंगे, यहाँ पर हम कुछ डाटा रखेंगे, T S table header use करेंगे और यहाँ पर हम लिख देंगे नेम, ठीक है, और इसमें हम यूज़ कर लेंगे स्टाइल का, ठीक है, और स्टाइल की जगह हम क्लास भी यूज़ कर सकते हैं जो कि हमारा रहेगा टेक्स्ट, टेक्स्ट राइट, ठीक है, टेक्स्ट लेफ्ट हम इसको करेंगे क्योंकि लेफ्ट साइड हमें रखना है। सेव करेंगे इसको, यहाँ से को ऐड करूँगा मैं इसको, कोड यहाँ पे लिखेंगे हम कोड, ठीक है, और सेव करेंगे। यहाँ से मैं इसको कंट्रोल डी और इसमें लिखूंगा मैं right, R I G S T right and save करूँगा। कोड की जगह यहाँ पे लिख देंगे quantity, quantity T I T I T Y, ठीक है, क्वांटिटी, और यहाँ पे कंट्रोल डी करेंगे, इसमें लिखूंगा मैं यूनिट, या यहाँ पे प्राइस लिख देंगे, सिंगल आइटम प्राइस, ठीक है, आइटम प्राइस लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे इसमें लिख देंगे टोटल प्राइस, यहाँ पे इसको प्राइस लिख देते हैं और लास्ट में हम रख देंगे एक रिमूव वाला बटन, ठीक है, रिमूव, ठीक है, सेव करेंगे इसको। ये इसको मैं सेंटर कर देता हूँ, text line centre, C E N T E R C E N T E R, ठीक है, सेव करेंगे इसको। इसके बाद में हमें क्या करना है, ये हमारा डाटा आ गया है तो मैं इसको रिफ्रेश करूंगा तो मुझे यहाँ पर टेबल मिल रही है, ठीक है। इस टेबल के अंदर हम जो हमारा डमी कंटेंट है वो रखेंगे। डमी कंटेंट के लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हमारा जो डाटा है मैं इस टी आर को एक बार कॉपी कर लूँगा, ठीक है, और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। यहाँ पर जो हमारा टी डी हम इसको पास कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों साइड करना है क्योंकि PHP स्टॉर्म के अंदर ये फीचर है कि अगर मैं एक साइड यहाँ से चेंज करता हूँ तो ऑटोमेटिक ये दूसरी साइड भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। इससे क्या होता है कि कई बार हमें हम भूल जाते हैं और उसकी वजह से हमें जो स्ट्रक्चर एरर मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको हम टीडी यहाँ पे पास कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा सारी चीज़ें लगभग आ गई है। तो यहाँ पर जो मेन चीज़ थी हमारी वो जो नाम और इमेज हम यहाँ पे पास कर देंगे, ठीक है। तो मैं एक बार वैसे इसको सेव करता हूँ, यहाँ पे एक बार आपको डाटा शो करवाता हूँ, ठीक है। तो जैसे कि मान लो ये हमारा डमी डाटा है, ठीक है, तो ये डमी डाटा हमारे पास आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे हमारा एक बटन रहेगा जो कि रिमूव करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे प्राइस रहेगा, यहाँ पे आइटम टोटल आइटम प्राइस रहेंगे, ठीक है, और यहाँ पर हमारा क्वांटिटी रहेंगी, कोड रहेगा और नेम रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, जैसे कि हम एक डमी के लिए पास कर सकते हैं, जैसे कि एसर नाइट्रो लैपटॉप, ये वैसे ही मैं डाटा ऐड कर रहा हूँ, मैं कोई डाटाबेस से फैच नहीं कर रहा हूँ इस चीज़ को, ठीक है। और कोड मैं इसका लिख देता हूँ वन टू वन, और यहाँ पर मैं इमेज टैग भी यूज़ कर लेता हूँ, यहाँ पे मेरा इमेज टैग रहेगा, तो इसके लिए मैं नेम को नीचे रख लेता हूँ और यहाँ पे लिख देते हैं इमेज टैग, और हमें इमेज का पता है कि ये इमेजेस फोल्डर के अंदर है, और स्लैश मैं लिखूंगा इमेजेस वन, ठीक है। और मैं इसके अंदर लिख दूंगा एसर नाइट्रो, ठीक है, लैपटॉप। अल टेक्स्ट डालना कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन बेस्ट प्रैक्टिस के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसमें मैं क्लास यूज़ करूँगा I M G fluid, ठीक है, जो कि बूटस्ट्रैप की क्लास है। विड्थ मैं इसकी स्पेसिफाई कर दूंगा सो, ठीक है। सेव करूंगा इसको, मैं यहाँ से रिफ्रेश करूंगा तो हमारे पास यहाँ पे फ़ोटो आ रही है और आ, हमारे पास नाम आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, ये जो होवर है इसके अंदर ये थोड़ा सा गड़बड़ कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो हमारा कोड है इसके अंदर हम जाएंगे और इस होवर वाले के सेक्शन को मैं रिमूव कर दूंगा, ठीक है। सेव करूंगा, यहाँ से रिफ्रेश करेंगे तो हाँ अब सही दिखा रहा है। तो यहाँ पर हमारे पास फोटो आ गई है, नेम आ गया, कोड आ गया, क्वांटिटी हम ऐड कर देते हैं। ये हम एक बार वैसे ही रख रहे हैं ताकि हमें हमारा डिज़ाइन सही से पता लगे, ठीक है। उसके बाद में कस्टमाइज़ करना हमें आसान रहेगा। तो यहाँ पर हमारा जो प्राइस था इसका शायद नाइन कुछ था, ठीक है। तो यहाँ से जो हमारा रुपीज़ सिंबल मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, और इस रुपीज़ सिंबल को मैं इसके आगे पुट कर दूँगा। और टोटल प्राइस भी हमारा यही रहेगा क्योंकि क्वांटिटी एक है, ठीक है। और यहाँ पर इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ पे हम लिख देंगे ए एंकर टैग यूज़ करेंगे, ठीक है, ए कोलन लिंक, और इसके अंदर मैं यूज़ करूँगा इंडेक्स, और यहाँ पे क्यूरी मैं पास करूँगा ताकि इसको बाद में हम यूज़ कर सकें। इज इक्वल टू मैं इसको कर दूँगा रिमूव, ठीक है। और यहाँ पे हमें कोड भी पास करना पड़ेगा, तो कोड के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे कोड कौन सा हमें पास करना है, ठीक है। और इसके अंदर हम क्लास पास कर देते हैं और इसमें मैं लिखूंगा B T N B T N danger, और बी टी एन एस एम की जरूरत नहीं है, एक्स पास कर देते हैं। इसमें सेव करेंगे यहाँ से और यहाँ से रिफ्रेश करते हैं तो हमारा डमी डाटा यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम डमी डाटा ऐड कर सकते हैं, काफ़ी यूज़फुल है ये चीज़। और यहाँ पे मैं एक काम और करता हूँ, यहाँ पर जो हमारा कोड है इसके अंदर मैं पैडिंग बॉटम या मार्जिन बॉटम दे देते हैं टू, ठीक है। सेव करते हैं इसको, रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ से थोड़ा सा गैप मिलेगा तो हमें ये दिखने में भी अच्छा लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा डमी डाटा आ गया है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम डाटा को यहाँ से जैसे ही ऐड करते हैं तो सारा का सारा डाटा हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमारा जो लास्ट वीडियो रहेगी वो उसके अंदर हमारा सारा सारा लगभग कंप्लीट हो जाएगा। तो मेरा चार या तीन या चार वीडियो बनाने का मतलब यही है कि आपको ये सारी चीज़ें अलग अलग पता लगे। जैसे कि हमें आपने प्रोडक्ट लिस्ट बना ली है, आपको सिर्फ देखना है कि Cart कैसे बनाना है, ठीक है। तो Cart वाली वीडियो आप देख सकते हैं। अगर आपको देखना है कि आपके पास Cart आपने डमी बनाया हुआ है और आपको अभी डाटा फैच करवाना है और उसके अंदर जैसे मान लो यहाँ से ऐड Cart पे क्लिक होता है बंदा, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें उसकी काम करे, ठीक है। तो वो आप लास्ट वीडियो देख सकते हैं जो कि हम नेक्स्ट वाली वीडियो बनाएंगे। तो इस तरीके से आप सारी सारी वीडियो को अलग अलग पार्ट में देखेंगे तो समझ भी अच्छे से आएगा और आपकी जरूरत के हिसाब से आप वो वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। कोडिंग करते रहिए, मजे में रहिए, तब तक के लिए बाय बाय।